हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ignou के एक और महत्वपूर्ण वीडियो में। आज हम चर्चा करेंगे इस बात पे कि क्या re-valuation करने पर कुछ फ़ायदे होते हैं ऐसे स्टूडेंट जो फेल हो चुके हैं या फिर जिनका नंबर काफ़ी कम आया है और उन्होंने अच्छा लिखा था, तो क्या वे अगर re-valuation के लिए एप्लीकेशन डालते हैं, फॉर्म भरते हैं, तो क्या उनके नंबर बढ़ सकते हैं? क्या जो वे फेल हो चुके हैं क्या नंबर बढ़ के वे बढ़ा करके वे पास हो सकते हैं? इस प्रकार के प्रश्न अक्सर स्टूडेंट के मन में आता है जब भी वे re-valuation के लिए सोचते हैं। तो आपको बता दूं, देखिए ignou में यह process अच्छा है कि आप re-valuation के लिए डालेंगे और आपका जो रिजल्ट आता है, रिजल्ट आने के एक महीने के भीतर ही आपको re-valuation करना होता है। मान लीजिए तीस दिन के बाद अगर आप re-valuation के डालते हैं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। इसलिए मान लीजिए आपका रिजल्ट एक तारीख को आया है तो मैक्सिमम आप तीस तारीख तक आप जो है उस मंथ के तीस तारीख तक या तीस उस दिन से तीस दिनों के भीतर आप अपने आंसर कॉपी के लिए re-valuation form भर सकते हैं। अगर इसके बाद एक महीने बाद अगर तीस दिन बाद आप फॉर्म भरते हैं re-valuation के लिए तो आपका जो re-valuation का रिक्वेस्ट है वह कैंसिल हो सकता है। बात करते हैं इसके फ़ायदे का कि क्या re-valuation re-valuation के लिए जब हम फॉर्म भरते हैं तो उससे कुछ फ़ायदे होते हैं। देखिए बहुत ही कम देखा गया है कि re-valuation के लिए अगर आप डालते हैं और आपके नंबर बढ़ जाते हैं। अगर नंबर बढ़ते बढ़ाते हुए देखा भी गया है कि ignou ने re-valuation के बाद नंबर को बढ़ाया है तो वह ज़्यादा डिफरेंस नहीं आता, तीन से चार मैक्सिमम पाँच नंबर का ही डिफरेंस मिलता है। दस नंबर आठ नंबर शायद अपवाद ही हो जो कभी देखने को मिलता हो। तो re-valuation में आपको तीन से चार नंबर का ही अंतर दिखता है। कभी यह नंबर बढ़ भी जाता है तो कभी यह नंबर घट भी जाता है। तो यह भी एक समस्या है ignou के साथ। तो अगर आपको लगता है कि आपका नंबर सही नहीं है तो देखिए ignou के अंदर दिसंबर और जून दो समय एग्ज़ाम लिया जाता है। तो आप बेहतर ये भी हो सकता है कि अगर आप re-valuation के लिए आपने क्या लिखा था, क्या हो सकता है इसमें अगर कंफर्म ना हो तो आप इन दोनों सेशन में दिसंबर और जून के सेशन में आकर के एग्ज़ाम दे सकते हैं और अपने रिजल्ट को बेहतर कर सकते हैं। इसके लिए देखिए आपको पढ़ना तो पड़ेगा और आंसर जब भी लिखे तो पॉइंट वाइज लिखे। यहाँ स्टूडेंट सबसे बड़ी गलती यही करते हैं कि वे नंबर आंसर लिखते हैं, सभी प्रश्नों का जवाब देते हैं, इसके बावजूद नंबर कम आता है। कारण यही है कि आप आंसर पॉइंट वाइज नहीं लिखते। ignou में जो एग्जामिनर जो चेकर होते हैं, जो कॉपी चेक करते हैं, वे आपके पूरे आंसर को नहीं पढ़ते। वे सिर्फ आपके द्वारा हाईलाइटेड किए गए पॉइंट जो आपने प्रश्न के उत्तर के रूप में लिखे हैं, मात्र वे उसे पढ़ के अंदाज़ा लगाते हैं कि आपको इस प्रश्न के बारे में कितनी समझ है।
तो जब भी आंसर लिखे तो पॉइंट वाइज लिखे। तो ये कुछ जानकारी थी। अगर आप आंसर रिवैल्यूएशन अपने आंसर कॉपी को रिवैल्यूएशन के लिए डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, पर उससे पहले आप कंफर्म हो जाए कि आपने सही ढंग से लिखा था। और उससे पहले प्रयास करें कि सौ रुपये का फ़ीस जमा करके आप अपने आंसर स्क्रिप्ट को अपने मेल आईडी पे मंगा करके देख सकते हैं कि एग्जामिनर जो चेकर ने आपकी कॉपी को किस तरह चेक किया है और किस तरह से आपको मार्क्स दिया गया है। अगर फिर भी आपको लगता है, उम्मीद लगता है कि इसमें बढ़ाया जा सकता है, नंबर बढ़ सकता है, तो बिल्कुल रिवैल्यूएशन के लिए अप्लाई करें। तो यही जानकारी आज की इस वीडियो में थी कि क्या रिवैल्यूएशन से कुछ फ़ायदे हो सकते हैं या नहीं। तो मैंने आपको दोनों बातें बताई हैं, आगे आप अपने विवेक के अनुसार काम कर सकते हैं। तो चलिए ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी के साथ लगातार मिलते रहेंगे। तब तक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, वीडियो देखिए।